आइए आज हम लोग मानव भूगोल के मूल सिद्धांत कक्षा बारह भूगोल की इस पुस्तक के दूसरे अध्याय का अध्ययन आज हम लोग करेंगे और जिसमें हम लोग पहले अध्याय का अध्ययन हम लोगों ने, ने किया है और ये पहला ये पुस्तक है और इसमें पहला अध्याय है मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र, इसका हम लोगों ने अध्ययन कर लिया है। आज हम लोग दूसरे अध्याय का अध्ययन करेंगे जिसमें विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व और वृद्धि, इसको हम देखेंगे कि वर्तमान समय में पूरी दुनिया की जनसंख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है और एक बहुत बड़ी समस्या के रूप में उभर कर सामने आई है। लेकिन हम लोग यहाँ तक, यहाँ पर पूरे विश्व की जनसंख्या का अध्ययन करेंगे, उसकी समस्याओं और समाधान, घनत्व, वितरण, वृद्धि, सब चीज़ को देखेंगे। तो इस प्रकार से हम लोग वृद्धि को देखेंगे कि पूरी दुनिया की जनसंख्या में काफ़ी तेज़ी से वृद्धि हो रही है, ठीक। और इस समस्या का समाधान करना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें ये जो अध्याय है, इस अध्याय में हम लोग देखेंगे कि परिवार का अस्तित्व और महत्व उसके सदस्यों से होता है। ठीक उसी प्रकार राष्ट्र का निर्माण उसमें निवास करने वाले पुरुषों, स्त्रियों और बच्चों की संख्या से होता है। राष्ट्र के भौगोलिक क्षेत्र में निवास करने वाले संपूर्ण मानवीय संसाधन ही उसकी जनसंख्या कहलाते हैं। जहाँ जिसकी जितनी पॉपुलेशन है वो सब उसके ह्यूमन रिसोर्स ह्यूमन रिसोर्स उन्हें कहा जाता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते जनसंख्या कह सकते हैं कि जनसंख्या है तो राष्ट्र है, अन्यथा वह क्षेत्र वीरान मरुभूमि ही है। राल्फ वाल्डो इमरसन के अनुसार स्वर्ग से नहीं वरन स्त्रियों और पुरुषों से एक मजबूत राष्ट्र एक राष्ट्र मजबूत और महान बनता है। तो इस प्रकार से जनसंख्या ही किसी देश की वास्तविक संपदा होती है, क्योंकि मानव संसाधन ही राष्ट्र के प्राकृतिक संसाधनों को, संसाधनों का उपयोग करते हैं तथा उसकी नीतियों का निर्धारण करते हैं। जनसंख्या राष्ट्र की वास्तविक धन होती है, क्योंकि वही राष्ट्र के आर्थिक विकास का द्वार खोलकर उसकी गौरव गाथा को आकाश तक फैला देती है। ठीक इस प्रकार से अब हम लोग छोटे-छोटे प्रश्नों को देखेंगे। ये उत्तर प्रदेश एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तक के प्रश्नोत्तरों का अभ्यास है। इसमें पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? उत्तर है अफ्रीका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक विरल जनसंख्या वाला क्षेत्र नहीं है? तो उत्तर है दक्षिणी पूर्वी एशिया। बाकी और सब विरल जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं। अटाकामा है, ध्रुवीय प्रदेश है, भूमध्यरेखीय प्रदेश है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रतिकर्ष कारक नहीं है? इसका उत्तर है गा, चिकित्सा आब्लिक शैक्षणिक सुविधाएँ। आइए अब हम लोग आगे के प्रश्नों को देखते हैं। इसमें देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक तथ्य सही नहीं है। तो ये गाय सही नहीं है। जनांकिकी जनांकिकी संक्रमण की प्रथम अवस्था में जनसंख्या वृद्धि उच्च होती है, यह सही नहीं है। बाकी का विगत 500 वर्षों में मानव जनसंख्या 10 गुना से अधिक बढ़ी है, ये सही है। और खा है, पाँच अरब से छः अरब तक बढ़ने में जनसंख्या को 100 वर्ष लगे, ये भी सही है। इस प्रकार से तीसरा गा ये सही नहीं। तो उत्तर यही है। अगला प्रश्न है, जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले तीन भौगोलिक कारकों का उल्लेख कीजिए। तो इसका उत्तर है, जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले तीन भौगोलिक कारक इस प्रकार हैं। पहला है जल की उपलब्धता। तो जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने के लिए जल की उपलब्धता बहुत ज़रूरी। जहाँ जल मिलेगा, पर्याप्त मात्रा में जल मिलेगा, मानव को पीने के लिए जहाँ पर जल मिलेगा वहीं जनसंख्या अधिक निवास करेगी। ठीक, पहला फैक्टर। दूसरा है भू आकृति। भू आकृति का मतलब जहाँ पे भू आकृति या धरातल की बनावट मानव के रहने के अनुकूल है, वहाँ पे जनसंख्या अधिक पाई जाएगी। मानव के रहने के अनुकूल मतलब समतल जहाँ पे इलाका होगा, प्लेन होगा, उपजाऊ मिट्टी होगी, खेती करने योग्य मिट्टी होगी, उस इलाके में मानव का बसाव काफ़ी अधिक पाया जाता है। अगला है, तीसरा पॉइंट है जलवायु। तीसरा पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है जल जलवायु। जलवायु भी जिस इलाके की, जिस क्षेत्र की जलवायु मानव के रहने के अनुकूल होती है, उस क्षेत्र में जनसंख्या का बसाव अधिक पाया जाता है। ठीक, इस प्रकार से ये तीन जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक रहे। हम लोग अगले अगले प्रश्न को देखेंगे। विश्व में उच्च जनसंख्या घनत्व वाले अनेक क्षेत्र हैं, ऐसा क्यों होता है? इसका उत्तर देखते हैं। विश्व में उच्च जनसंख्या घनत्व वाले अनेक क्षेत्रों के होने का कारण यहाँ जनसंख्या बसाव को प्रभावित करने वाले समान कारक पाया जाना है। ठीक, ध्यान दीजिएगा, विश्व में उच्च जनसंख्या घनत्व वाले अनेक क्षेत्र हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि विश्व में उच्च जनसंख्या घनत्व वाले अनेक क्षेत्र के होने का कारण क्या है? वो यहाँ जनसंख्या बसाव को प्रभावित करने वाले समान कारक का पाया जाना। अगला है, तीसरा है, जनसंख्या परिवर्तन के तीन घटक कौन-कौन से हैं? जनसंख्या परिवर्तन के तीन घटक पहला है जन्म दर, दूसरा है मृत्यु दर और तीसरा है जनसंख्या प्रवास। ठीक, आगे हम लोग देखेंगे जन्म दर और मृत्यु दर। तो सबसे पहले हम लोग जन्म दर को देखते हैं। जन्म जन्म दर एक वर्ष में एक हज़ार जनसंख्या के पीछे जन्म लेने वाले जीवित बच्चों की संख्या को जन्म दर कहते हैं। ठीक, और जबकि प्रति एक हज़ार लोगों के पीछे एक वर्ष में मरने वाले की संख्या को मृत्यु दर कहा जाता है। ठीक, इस प्रकार से हम लोग अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रवास के प्रतिकर्ष कारक और अपकर्ष कारक। उत्तर है कि प्रवास के प्रतिकर्ष कारक रहन सहन की निम्न दशाएँ, राजनीतिक उपद्रव, प्रतिकूल जलवायु, विपदाएँ, महामारी तथा सामाजिक और आर्थिक पिछड़ापन है, जबकि प्रवास के अतिकर्ष कारक रहन सहन की अच्छी दशाएँ, शांति, जान माल की सुरक्षा, अनुकूल जलवायु तथा उन्नत सामाजिक और आर्थिक दशाओं का होना है। ठीक, आगे हम लोग देखेंगे कि लघु उत्तरीय प्रश्नों में कि विश्व में जनसंख्या के वितरण और घनत्व को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना कीजिए। तो इसका उत्तर है, विश्व में जनसंख्या के वितरण और घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक में थोड़ा देख लेते हैं हम लोग कि पृथ्वी पर जनसंख्या का वितरण बहुत असमान है। प्रति वर्ग किलोमीटर औसत घनत्व बयालीस व्यक्ति है। पृथ्वी के थोड़े से थल भाग अत्यंत घने बसे हैं। दूसरी ओर विस्तृत भूभाग या तो विरल हैं अथवा निर्जन पड़े हैं। तो किसी क्षेत्र पर प्राकृतिक वातावरण के तत्वों का प्रभाव तो मानव वितरण पर प्रत्यक्ष रूप से पड़ता ही है, साथ ही वहाँ के सांस्कृतिक भूदृश्यों का भी गहरा प्रभाव पड़ता है। इस प्रकार से इसके प्रमुख कारक निम्नलिखित हैं। पहला है स्थिति या लोकेशन। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि किसी देश की केंद्रीय स्थिति जनसंख्या को अधिक आकर्षित करती है, क्योंकि इस प्रकार की स्थिति से दूसरे देशों के साथ सुविधापूर्वक संपर्क स्थापित हो जाता है। फलतः परिवहन एवं व्यापार का विकास होता है। जिस देश की स्थिति समुद्र तटीय होती है, वहाँ भी सघन जनसंख्या मिलती है। विश्व की जनसंख्या समुद्र तटीय भागों में, नदियों के किनारे, खनिज केंद्रों में, औद्योगिक केंद्रों में ही केंद्रित है। सुदूर क्षेत्र अपेक्षाकृत कम जनसंख्या आकर्षित करते हैं। दूसरा पॉइंट है जलवायु की क्लाइमेट। जनसंख्या वितरण पर जलवायु का प्रभाव अधिक पड़ता है। विश्व की समशीतोष्ण जलवायु तथा मानसूनी जलवायु के प्रदेश सर्वाधिक घने बसे क्षेत्र हैं। मानसूनी जलवायु प्रदेश में विश्व की आधी जनसंख्या केंद्रित है। जहाँ कठोर जलवायु होती है, वहाँ घनत्व कम मिलता है, जैसे भूमध्य रेखीय प्रदेश, उष्ण मरुस्थलीय क्षेत्र या अत्यधिक ठंडे प्रदेश। ठीक इस प्रकार से हम लोग अगला प्रश्न, जनांकिकीय संक्रमण की तीन अवस्थाओं की विवेचना कीजिए। ठीक, इसको भी हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। जनांकिकीय संक्रमण, तो जनांकिकीय संक्रमण वह सिद्धांत है जो किसी क्षेत्र की जनसंख्या के वर्णन तथा जनसंख्या के भावी अनुमान में उपयोगी होता है। इस सिद्धांत से स्पष्ट होता है कि जैसे ही एक समाज ग्रामीण खेतिहर और अशिक्षित अवस्था को त्याग कर नगरीय, औद्योगिक और साक्षर बनता है तो जनसंख्या उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर से निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर में बदल जाती है, जिसे सामूहिक रूप से जनांकिकीय चक्र कहते हैं। इधर देखिए, मानचित्र के माध्यम से समझाया गया है, एक ग्रामीण खेतिहर हैं, जब ये कन्वर्ट होते हैं नगरीय औद्योगिक क्षेत्र में तो जनांकीय संक्रमण से ये नगरीय औद्योगिक क्षेत्र में बदलते हैं और साक्षर बन जाते हैं। तो इस स्थिति में क्या होता है, निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर हो जाती है। ग्रामीण और खेतिहर में उच्च जन्म दर, उच्च मृत्यु दर होती है, लेकिन नगरीय औद्योगिक क्षेत्र में पहुँचने पे निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर हो जाती है।
आगे हम लोग देखेंगे जनांकिकीय संक्रमण की तीन अवस्थाएँ कौन कौन सी होती हैं। पहली अवस्था है, पहली अवस्था में उच्च जन्म दर तथा उच्च मृत्यु दर होती है। इस अवस्था में महामारी, भूखमरी, मृत्यु का कारण बनती है। लोग कृषि कार्य करते हैं, अतः बड़े परिवार अच्छे माने जाते हैं। लोगों के अशिक्षित होने से साक्षरता और प्रौद्योगिकी का स्तर नीचा रहता है। द्वितीय है कि द्वितीय अवस्था में ऊँची प्रजननशीलता समय के साथ घटती है। पोषण, स्वास्थ्य और स्वच्छता में सुधार होने से मृत्यु दर घट घट जाती है, अतः जनसंख्या का शुद्ध योग बढ़ जाता है। और आगे हम लोग तीसरा है पॉइंट है जिसे कहते हैं तीसरी अवस्था। तीसरी अवस्था में जन्म दर और मृत्यु दर दोनों अधिक घट जाती है, अतः जनसंख्या या तो स्थिर रहती है अथवा मंद गति से बढ़ती है। जनसंख्या नगरीय, शिक्षित तथा तकनीकी ज्ञान संपन्न बन जाती है। वर्तमान विश्व में, वर्तमान समय में विश्व के अनेक देश जनसंख्या संक्रमण की अवस्था से गुजर रहे हैं। ठीक, इस प्रकार से हम लोगों ने ये देखा। अब हम लोग इसके छोटे छोटे प्रश्नों को भी देख लेते हैं, जो अन्य महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, इसको देखना जरूरी होता है। ठीक, इसको भी देख लेते हैं कि स्वर्ण से नहीं वरन एक राष्ट्र किससे मजबूत और महान बनता है। तो इसका उत्तर है कृषि, इसका उत्तर है स्त्रियों और पुरुषों से। ध्यान दीजिएगा, पहला प्रश्न है, स्वर्ण से नहीं वरन एक राष्ट्र किससे मजबूत और महान बनता है? उत्तर है घा, स्त्रियों और पुरुषों से। अगला प्रश्न हम देखेंगे कि इक्कीसवीं सदी के प्रारंभ में विश्व की जनसंख्या निम्न में से कितनी दर्ज की गई है? इसका उत्तर है दूसरे का का कि 600 करोड़। ठीक, तीसरा प्रश्न है, जनसंख्या के वितरण को प्रभावित करने वाला निम्न में से कौन सा आर्थिक कारक नहीं है? तो तीसरे प्रश्न का उत्तर है घा, यह है जल की उपलब्धता। ठीक, आगे हम चौथा प्रश्न देखेंगे कि हरीश अपना गांव छोड़कर मुंबई जाकर बस गया। मुंबई को निम्न में से क्या कहा जाता है?
चौथे का खा है, उसको कहेंगे गंतव्य स्थल। ठीक, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जनसंख्या प्रवास का अपकर्षक कारक नहीं है? इस प्रकार हम देखेंगे पांचवें प्रश्न का उत्तर है गा, राजनीतिक उपद्रव। ठीक, आगे देखेंगे छठा प्रश्न है, संसार की वर्तमान जनसंख्या निम्न में से लगभग कितनी है? तो इस प्रकार से देखेंगे संसार की वर्तमान जनसंख्या 700 करोड़। ठीक, छठे का खा है 700 करोड़ लगभग है। ठीक, संसार की जनसंख्या लगभग 700 करोड़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आएंगे कि भारत की वार्षिक जनसंख्या वृद्धि दर निम्न में से कितनी है? इस प्रश्न को देखेंगे तो इसका उत्तर है एक दशमलव छः चार। ठीक, सातवें का का उत्तर है। ठीक, जिसका एक दशमलव छः चार। भारत की वार्षिक जनसंख्या वृद्धि दर एक दशमलव छः चार प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से किसमें अधिक जनसंख्या है? किसमें अधिक जनसंख्या है? ठीक, तो आठवां प्रश्न है, जिसका उत्तर खा दिया गया है यूएसए। ठीक, तो यूएसए में इस चारों ऑप्शन में सबसे अधिक जनसंख्या यूएसए में है। ठीक, खा का। ठीक, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे घना बसा महाद्वीप है? तो इस प्रकार से इसका उत्तर है, इसका उत्तर नौवां प्रश्न है, नौवां प्रश्न का उत्तर है खा, एशिया। एशिया महाद्वीप विश्व का सबसे घना बसा महाद्वीप है। ठीक, इस प्रकार से हम दसवां प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश है? ठीक, एक बार फिर से ध्यान देंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश है? दसवां प्रश्न है, जिसका उत्तर है गा, मतलब चीन। चीन विश्व की जनसंख्या का सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश है, या कह लीजिए विश्व का सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश चीन है। और ध्यान रखिएगा सेकंड नंबर पर भारत है। ठीक, अगला प्रश्न है, निम्न देशों में किसकी जनसंख्या अधिक है? निम्न देशों में से किसकी जनसंख्या अधिक? ब्राज़ील, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया, बांग्लादेश। इन चारों में से देखेंगे तो इसका उत्तर खा है ग्यारहवें का, खा है संयुक्त राज्य अमेरिका। ब्राज़ील, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया, बांग्ला, इन चारों में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश संयुक्त राज्य अमेरिका अर्थात यूएसए है, United State of America. Next question हम देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे बड़ा मानव जमघट है? तो इसको हम देखेंगे तो बारहवां प्रश्न है, बारहवें का उत्तर है का और दक्षिणी पश्चिमी एशिया। बारह का है दक्षिणी पश्चिमी एशिया। तो विश्व का सबसे बड़ा मानव जमघट क्या है? दक्षिणी पश्चिमी एशिया। ठीक है, अगला प्रश्न है, जनसंख्या आकार के अनुसार बृहत्तम महाद्वीप। जनसंख्या आकार के अनुसार बृहत्तम महाद्वीप कौन सा है? ठीक, तेरहवां प्रश्न है, तेरहवां प्रश्न इसका उत्तर का है, अर्थात एशिया। जनसंख्या आकार के अनुसार बृहत्तम महाद्वीप चारों में यूरोप, उत्तरी अमेरिका, अफ्रीका, एशिया में, एशिया महाद्वीप में एशिया है। जनसंख्या आकार के अनुसार बृहत्तम महाद्वीप एशिया है। क्योंकि दुनिया के दो बड़े कंट्री इस महाद्वीप में पाए जाते हैं, चीन और भारत। चीन की जनसंख्या दुनिया में सबसे अधिक है और दूसरे नंबर पर भारत है। ठीक इस प्रकार से और दक्षिणी ये पूरा इलाका काफ़ी सघन बसा हुआ है, पूरी दुनिया का सर्वाधिक घना बसा क्षेत्र है, इसलिए एशिया महाद्वीप की जनसंख्या पूरे सातों महाद्वीप में सबसे अधिक है। ठीक, तो इस प्रकार से जनसंख्या आकार के अनुसार बृहत्तम महाद्वीप एशिया है। ठीक इसी प्रकार, इस प्रकार से आज हम लोगों ने अध्याय दो के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा और जिसमें बहुविकल्पीय प्रश्नों को भी हम लोगों ने देखा और आज हम लोग बस इतना ही, यहीं तक अध्ययन करेंगे। ठीक, इसके आगे तीसरा अध्याय हम लोग आगे पढ़ेंगे।